आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ पोजिशन पर जैड है ठीक है, तो हमेरा थी डिजिट नमबर जो होगा वो क्या हो जाएगा, 100 इंटो X प्लस 10 इंटो Y प्लस Z, ठीक है अब यह कह रहा है कि इसकी वैल्यू क्या है अब थी डिजिट नमबर इस इक्वल टो 17 ताइम्स तो वो आजाएगा ठीक है इसको अगर आप सॉल्फ करोगे तो 100-17x अजाएगा ठीक है, उसकी वैल्यू क्या होगी? उसकी वैल्यू होगी 83x ठीक है, और यह आजाएगा प्लस 10y, मिनिस 17y तो यह आजाएगा, मिनिस 7y और यह आजाएगा, मिनिस 16z इस इक्वल टो 0 तो यह हमारी हो गए equation 1, ठीक है, अब हमें क्या दे रखा, if 198 is added to the number, the digit gets reverse, ठीक है, हमें कहा रहा है, 198 हमने add किया इस number में, number हमारा क्या है, 100x, plus 10y, plus z, इसमें हमें कह रहा है कि, अगर हमने 198 add किया, तो यहां से digit reverse हो जाएगी, तो reverse हो जाएगी, तो यह क्या जाएगा, 100 into z, plus 10 into y, plus x, ठीक, अब अगर हम यहां से देखे, तो यह 10y और 10y तो cancel out हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास बचेगा, 100x, minus x हो जाएगा, तो यह 99x आजाएगा, ठीक है, और यह 100z, plus z, minus का आजाएगा, तो यह आजाएगा, तो हम, minus 99z, plus 198, is equal to 0, ठीक है, यहां से अगर हम 99x देखे, तो इसकी value क्या जाएगी, 99z, minus 198, इसे अगर हम solve करें, तो x की value क्या जाएगी, z, minus 2, ठीक है, इसे हम equation 2 माल लेते हैं, ठीक है, अब मैं, यहां पर solve कर लेता हो, ठीक है, तो अब हमें क्या दे रहा है, the sum of extreme digit is 1 less than the middle digit, ठीक है, इसका मतलब क्या है, sum of extreme digit, sum of extreme digit क्या जाएगी, unit और 100, ठीक है, z plus x, हमें क्या दे रहा है, 1 less than the middle, यानि, middle वाले से 1 less y minus 1, ठीक है, इसको अगर आप solve करोगे, तो यहां से क्या आजाएगा, इसको अगर हम solve करेंगे, तो यहां से हमारी x की value आजाएगी, y minus z minus 1, ठीक है, और अभी हमने second equation में निकाला था, x की value z minus 2 थी, ठीक है, तो हम कह सकते है, x में अगर हम z minus 2 जाल दे, तो यह आजाएगा y minus z minus 1, ठीक है, z को इदार ले जाएगे, तो यह 2z minus 2 is equal to y minus 1 होगा, ठीक है, और हमारा यहां से z अगर हम calculate करेंगे, तो z कितना आ जाएगा, ठीक है, यहां से z, हम ऐसा करते है, यहां प minus 1, ठीक है, तो यह हमारी y की value आ गई, अब हमारे पास, यह equation 3 हो गई, ठीक है, अब हम देगे, तो हमारे x b z की term में है, y b z की term में है, यह अगर हम equation 1 में put कर ले, तो हमारे क्या जाएगा, substituting equation 2 and 3 in 1, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 83x, as it is रहेगा, 83x, as it is नहीं रहेगा, 83x में, यह आ जाएगा, z minus 2, minus 7, y है हमारा, 2z minus 1, minus 16z, as it is आएगा, is equal to 0, ठीक है, यह आ जाएगा, 83z, minus, यह आएगा, 166, minus 14z, plus 7, minus 16z, is equal to 0, ठीक है, यहाँ से, 83z, minus 14z, minus 16z, z वाली term में एक साइट रहे रहेंगे, और यह जो constant है, उनको right-hand side में ले जाते है, तो यह आ जाएगा, 166, minus 7, ठीक है, इसको solve करोगे, तो इसकी value आती है, 53z, क्योंकि, minus 16z, minus 14z हो जाएगा, हमारा, minus 30z, और 83, minus 30, क्या हो जाएगा, 53, ठीक है, और यह आजाएगा, 159, तो यहाँ से z की value क्या आ जाएगी, z हमारा आ जाएगा, 3, ठीक है, अब हम क्या करते है, equation 2, जो हमें देरी की थी, equation 2, मैं यहाँ पर solve कर रहाँ, वो थी, x is equal to z minus 2, ठीक है, इसमें हमने z की value पुट की, तो 3 minus 2 क्या हो जाएगा, 1, तो x आगे हमारा 1 के बराबन, ठीक है, equation 3 हमारी क्या थी, equation 3 हमने यहाँ पर निकाल ली थी, कि y is equal to 2 z minus 1, तो y की value क्या थी, 2 z minus 1, तो यहाँ अगर हम put करते हैं तो 3, 2, 6, minus 1, 5, तो y की value क्या आ गई, 5, तो हमारा number क्या था, हमारा number था, 100 x plus 10 y plus z था, ठीक है, अगर आप इसको calculate कर रहें तो इसकी value क्या आ जाएगी, इसकी value आ जाएगी, 1, 5, 3, इसकी value आ जाएगी, और यही हमारा इसका answer होगा, तो हमारा answer आ गया, 1, 5, 3, thank you so much guys, I hope you like the video.